तो Qatar ने यहाँ पर हमको हरा दिया है थ्री नील के स्कोर लाइन से हमारे दूसरे मैच में वर्ल्ड कप Qualifier के। और FIFA World Cup 2026 का जो सफर है हमारा, उसमें आप कह सकते हैं एक पहला बड़ा टेस्ट था और उस टेस्ट को हमने फेल किया है, एंड that to gloriously. बहुत ही मतलब एक बड़ा फेलियर कहूंगा मैं ये मैच, और बात करेंगे उसकी। लेकिन देखिए, एक बात करने से पहले इस मैच के बारे में और आगे बढ़ने से पहले मैं बस ये बात कहना चाहता हूँ कि जितना ज़रूरी टीम को सपोर्ट करना है और जितना ज़रूरी है कि हम टीम की जो अच्छी बातें हैं उन पे बात करें, उतना ही ज़रूरी हो जाता है कि हम टीम को कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म दें और उन चीज़ों की भी बात करें जब कुछ गलतियां हो रही हैं टीम से। तो ऐसे हम देखिए, हमको पता है कि हमारा जो indian football का लेवल है वो बिल्कुल भी अभी वहां पर नहीं है जहां उसको होना चाहिए, या अगर हम कंपेयर करें कुछ एशियन जायंट से या यूरोपियन लेवल टीम से। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो हम गलतियां कर रहे हैं फील्ड पे उनकी बात ना की जाए। और आज के मैच में बस यही मैं बात करना चाहता हूँ इस रिव्यू में, इस मैच के रिव्यू में, कि गलतियां, गलतियां हमने बहुत ज्यादा की हैं। हमने सेल्फ इन्फ्लिक्टेड डैमेज जो है वो अपने आप पर होने दिया है, जिसके कारण जो है हमको बहुत ज्यादा ऑलमोस्ट एक आप कह सकते हैं ह्यूमिलिएशन भी हो सकती थी हमारी, जिस तरीके से Qatar खेल रही थी। और हम अपनी मदद खुद नहीं करते हैं जब हमको चांसेस मिलते हैं, वो जब हम क्रिएट करते हैं और वो हम चांसेस बिल्कुल भी नहीं ले पाते हैं, कोई गोल स्कोर हम कर नहीं पाते हैं फाइनल थर्ड में जब हमारे पास अच्छे एरियाज में बॉल आती है। तो, तो सबसे पहले जब लाइनअप आई थी और गेम की शुरुआत हुई थी तो सबको यही एक डाउट था कि गुरप्रीत सिंह संधू की जगह अमरिंदर को क्यों स्टार्ट दिया गया है गोल में और क्या हुआ है ऐसा। तो ऐसा कुछ मतलब कुछ लोग चैट में भी बता रहे थे, लाइव चैट में भी, और एक दो जगह मैंने पढ़ा भी था ट्विटर पे कि इगोर स्टीमैच जो है वो खुश नहीं थे गुरप्रीत सिंह संधू के डिस्ट्रीब्यूशन से, और फर्स्ट टाइम जो क्लियरेंसेस थी गुरप्रीत की उससे वो नाखुश थे पिछले मैच में, और इसलिए उन्होंने दूसरे गोलकीपर को चांस दिया। लेकिन वो जो डिसीजन था मेरे ख्याल से बैकफायर कर गया, बिकॉज अमरिंदर का आज आप कह सकते हैं कि एक ऑफ डे था, काफी खराब परफॉर्मेंस उनके द्वारा, कुछ क्लियरेंसेस थी वो सीधा Qatar प्लेयर्स के पास गई। और एक जो आपने डिफेंसिव लाइनअप आज खिलाई थी, आज आप चार अटैकर्स के साथ नहीं, तीन अटैकर्स और तीन प्रॉपर सेंट्रल मिडफील्डर्स या डिफेंसिव मिडफील्डर्स के साथ गए थे, जहां आपने एक मिडफील्ड थ्री खिलाया था, अपुया, थापा और सुरेश का, और आगे आपके पास थे उदांता, सुनील छेत्री और चांगते खेल रहे थे लेफ्ट विंग पे। तो इस तरीके की आपने लाइनअप खिलाई थी और आपका आइडिया था कि आप डिफेंस करेंगे शुरू में और जितना आप गेम को डीप ले जा सकते हैं उतना आप ले जाएंगे, and may be second half में we could see some positive changes. लेकिन वो जो आपकी अप्रोच थी और वो जो पर्पस था आपको, वो शुरू के चौथे मिनट में ही डिफीट हो गया, क्योंकि आपने एक अपनी गलती से गोल कंसीड किया। एक स्क्रैम्बल होता है वहां पे और Qatar जो है गोल कर देती है, हम वहां पर बॉल क्लियर करने में नाकामयाब रहते हैं। और उसके बाद इट वाज ऑल Qatar, लगभग 10-12 मिनट तो हमको जागने में ही लग गए। और जिस तरीके से Qatar हम पर हावी थी, एक दो चांसेस उनको और मिले थे। एक तो बहुत ही ओपन चांस था, बिल्कुल खाली नेट पड़ा था, Akram Afif ने वहां पर मिस कर दिया, वरना टू नील हो जाता, बहुत ही जल्दी मैच वहीं खत्म हो जाता। लेकिन उसके बावजूद भी हमने ज्यादा कुछ क्रिएट किया नहीं। फर्स्ट हाफ में एक हाफ चांस मिला था अपुया को एज ऑफ द बॉक्स, जो उन्होंने स्कायर मार दिया। उसके अलावा एक दो चांसेस और मिले थे, सुनील छेत्री सर ने बॉल छीन के अनिरुद्ध थापा को दी, अनिरुद्ध थापा वहां आउटसाइड ऑफ द फुट से शॉट लेने गए और उस चांस को मिस कर दिया। लेकिन जैसा मैं कह रहा हूँ, ये सब हाफ चांसेस ही थे। सेकंड हाफ में भी आप देखेंगे तो ईशान पंडित था और महेश के पास एक वो चांस आया था जिसमें दोनों भिड़ गए थे। तो that was it, half chances, ऐसा कोई क्लियर कट चांस हमने नहीं बनाया जो हम ले सकते थे। तो Qatar का डिफेंस भी बहुत टाइट था और एट टाइम्स तो मतलब हम ऐसे खुल जा रहे थे जैसे हमारी मिडफील्ड ही नहीं है, बीच में कोई मौजूद ही नहीं है। लाइंस बहुत आराम से हमारी बाईपास हो रही थी, हमारा शेप बहुत खराब था आज। और ऑब्वियसली आप कह सकते हैं कि इंडिविजुअल मिस्टेक्स हो रही थी। Sandesh Jhingan ने जहां पर हमको बचाया भी तीन चार ओकेजन्स पे last ditch टैकल मार के, लेकिन आप कह सकते हैं कि थोड़ा आप जब बैक से बिल्ड करना चाह रहे हैं तो वहां पे Sandesh Jhingan अब शायद क्योंकि अनवर अली नहीं खेल रहे उनके साथ तो उनको वो कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा आगे बॉल चलाने का, या फिर Qatar का प्रेस इतना ज्यादा जबरदस्त था, जैसे भी आप इसको देखना चाहे सिचुएशन को, कुल मिला के बॉल पे हमारा कंट्रोल नहीं था। पीछे से हम बॉल बहुत ज्यादा लूज कर रहे थे। जब वाइड चैनल्स में बॉल आ रही थी तो Qatar अपने शेप में वापस आ जा रही थी और जिस स्पीड से Qatar हमको हिट कर रही थी ब्रेक पे, उसके लिए हमारे पास कोई जवाब नहीं था। I think we are lucky कि ये सिर्फ थ्री नील है, ये फोर नील फाइव नील भी हो सकता था। अगर आप चांसेस ले लेते ज्यादा से ज्यादा तो एक गोल आप मार पाते, लेकिन on the balance of play आप कह नहीं सकते कि हम किसी भी तरीके का कोई पॉइंट डिजर्व करते थे इस मैच से। तो ज्यादा कुछ एनालाइज करने के लिए देखिए है नहीं इस मैच में। यहाँ पर जो है बहुत अच्छा रहा है पिछला एक साल indian football का, जिस तरीके से हमने ट्राई नेशन टूर्नामेंट जीता, इंटर कॉन्टिनेंटल कप जीता, सैफ चैंपियनशिप जीती, लेकिन ये जो मैच है, अब ये वो मैचेस हैं जो एक्चुअली मैटर करते हैं। ऐसा नहीं है, यहाँ पे बहुत लोग पूछ रहे थे कि भाई अब India हार गई Qatar से अपने सेकंड मैच में वर्ल्ड कप Qualifier के, तो इसका मतलब हम बाहर हो गए हैं क्या Qualifier से? जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। ये सेकंड राउंड ऑफ Qualifier चल रहा है, अभी चार मैच और बचे। अभी हमारा Qatar से एक और मैच होना है जो उनके होम में होगा। अभी मार्च में दो मैच हमारे अफगानिस्तान से हैं और फिर जब तीसरे राउंड के मैचेस होंगे तो वहां पर हम जो है तीसरे राउंड के मतलब तीसरे लेग के मैचेस सेकंड राउंड में ही, फिर वहां पे हमारा कुवैत से होम में और Qatar से अवे एक मैच होना है। और उसके बाद जो है आप थर्ड राउंड में जाएंगे। थर्ड राउंड में क्या होगा, आपके अगेंस्ट जो है पांच टीमें होंगी, अट्ठा अभी छत्तीस टीमें हैं, हर ग्रुप की टॉप टू टीम्स जाएंगी तो अट्ठारह टीमें फिर नेक्स्ट राउंड में जाएंगी, जिन अट्ठारह टीम्स को छह छह टीम्स के तीन ग्रुप में डिवाइड किया जाएगा और उन ग्रुप्स में जो टॉप टीम होंगी वो अपने आप जो है वो क्वालिफाई कर जाएंगी FIFA World Cup 2026 के लिए। तो इस तरीके की जो है क्वालिफिकेशन प्रोसेस होती है। अब यहाँ पर एक चीज ये है कि आप थर्ड राउंड में चले जाएंगे तो बहुत हाई चांस है कि जो पांच टीमें होंगी उनमें से दो या तीन टीमें ऐसी होंगी आपके ग्रुप में जो बहुत हाईली रैंक्ड एशियन टीम्स होंगी। तो वो तो अच्छा है कि आपके एक्सपोजर और आपके एक्सपीरियंस को एक खासा बूस्ट मिलता है अगर आप इतनी अच्छी टीमों के अगेंस्ट इतनी अच्छी फुटबॉल, मतलब अच्छी एलिट टीम्स के अगेंस्ट अगर आपको फुटबॉल खेलने का मौका मिलता है हाई इंटेंसिटी मैचेस, तो आपके डेवलपमेंट के लिए अच्छा है। लेकिन क्या हम कुछ एक्चुअली में कर सकते हैं उन टीमों के अगेंस्ट? तो ये जो है चीज हमको इसका जवाब जो है बहुत जल्दी ढूंढना पड़ेगा, बिकॉज ये जो क्वालिफिकेशन प्रोसेस है अक्रॉस दो ढाई साल चलेगा, 2025 के एंड तक चलेगी ये क्वालिफिकेशन। तो क्या हम प्रिपेयर करेंगे अपने आप को उसके लिए? बीच में एशिया कप भी आ रहा है, अब डेढ़ महीना ही रह गया है लगभग एशिया कप में, ऑलमोस्ट दो महीना आप कह सकते हैं। तेरह जनवरी को पहला मैच हमारा ऑस्ट्रेलिया से। तो साइंस जो है देखिए, जब हम ऐसी टीम्स के अगेंस्ट खेल रहे हैं जो हमारे से आप आसपास है रैंकिंग में और जब प्रेशर नहीं है हमारे ऊपर, फ्रेंडलीज ही हैं एक तरीके से वो टूर्नामेंट्स, तब हम अच्छी फुटबॉल खेलते हैं। लेकिन यहाँ पर हम पैनिक कर जा रहे हैं, रश करते हैं अपने डिसीजंस को बहुत ज्यादा। अगर आप देखेंगे फाइनल थर्ड में स्पेशली पहुंच रहे हैं हम, लेकिन अगेन सहल को जैसे एक चांस मिला था सेकंड हाफ में जब वो आए एज अ सब्सटीट्यूट, तो स्नैच कर दिया उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी को। वो चाहते तो एक टच लेके अपने ऑप्शंस वे कर सकते थे, बीच में महेश को देख सकते थे, महेश वहां अवेलेबल थे। तो इस तरीके की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हमने स्क्वांडर की हैं। और अटैकिंग वाइज अगर हम देखें तो अगर हम जितनी अच्छी टीम्स के अगेंस्ट खेलेंगे उतने कम चांसेस मिलेंगे हमको। तो हमारे लिए क्रूशल हो जाता है बहुत ज्यादा कि जब भी आपको चांस मिले आप वहां पे उस मोमेंट में थोड़ा सा आप आराम से अपने ऑप्शंस देख के एक टच आप ज्यादा ले लीजिए, क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा इंटरसेप्ट हो जाएगी बॉल, आप शॉट लेंगे तो ब्लॉक हो जाएगा। इन एनी केस आप अभी तो मिस कर ही रहे हैं ना, और आप खराब शॉट तो मार ही रहे हैं ना, तो क्यों ना आप थोड़ा सा वहां पे काम और कंपोजर दिखा के उस अपॉर्चुनिटी का ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाने की कोशिश करें। ये एक चीज है जो मुझे बहुत ज्यादा खटकती है हमारी फुटबॉल टीम के बारे में। बाकी अपुया का गेम मैं कहूंगा अच्छा था, he was one of the few players जिन्होंने मुझे इंप्रेस किया। सुनील छेत्री के पास ज्यादा बॉल आई नहीं, ऑल्दो वो प्रेस बहुत ज्यादा कर रहे थे, देख के लगता नहीं है कि वो चालीस साल के हैं। थापा का गेम भी मैं कहूंगा हॉट एंड कोल्ड था, इतना ज्यादा सही मुझे लगा नहीं। Subhasish Bose was also good in patches, लेकिन अगेन अगर आप तीन गोल खाते हैं तो आप बैकलाइन की ज्यादा तारीफ वहां कर नहीं सकते। और अनवर अली का मिस आपको क्लियरली दिख रहा है इस टीम में कि जब अनवर अली नहीं होते हैं तो हमारी टीम कितना स्ट्रगल करती है डिफेंसिवली। सुरेश का भी मुझे परफॉर्मेंस ठीक लगा। बाकी राइट साइड पे उदांता कुछ खास कर नहीं पाए। चांगते को भी एक दो अपॉर्चुनिटीज मिली थी बट वो टेक ऑन उनके सक्सेसफुल नहीं थे। मुझे लगता है कि महेश को आई थिंक स्टार्ट कराना चाहिए था, बट ठीक है, हो सकता है रोटेशन जो है इगोस्टी मैच करना चाहते हैं इनिशियली और देखना चाहते हैं कि कौन प्लेयर किस लेवल पे खेल सकता है, क्या फिटनेस है अभी, वो सारी चीजें भी होती हैं। तो देखिए आईएसएल अभी चलेगा बट वही है, कैंप मुझे लगता नहीं कि लंबा मिलेगा हमारी इंडियन टीम को एशिया कप से पहले, तो मे बी शायद हम उस तरीके की परफॉर्मेंस ना देख पाएँ India से जो हम एक्सपेक्ट करते हैं, हम चाहते हैं कि हमारी टीम करे, बिकॉज जो आज हमने Qatar के अगेंस्ट देखा है ये हमको थोड़ा सा मतलब तकलीफ में डालता है, थोड़े वरीइंग साइंस हैं कि हम घबरा जाते हैं जब बड़ी स्टेज होती है, हम जो है कंपोजर नहीं रख पा रहे, पैनिक कर जा रहे हैं, जिसकी वजह से सामने वाली टीम जो है बहुत ज़्यादा फायदा उठा रही है उस चीज़ का। और हमारे ग्रुप में एशिया कप में अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया है, उज़्बेकिस्तान है और सीरिया है। तो ऑस्ट्रेलिया तो चलिए मान के चलते हैं हम कि बड़ा मुश्किल होगा उनको हराना, लेकिन उज़्बेकिस्तान और सीरिया, ऑल्दो उज़्बेकिस्तान बहुत अच्छा कर रही है अभी फुटबॉल में अगर हम बात करें तो उनके अगेंस्ट भी आसान नहीं होगा हमारा जीतना, लेकिन आपको टारगेट करना चाहिए कि आप राउंड ऑफ 16 में कैसे जा सकते हैं, बिकॉज ये मौके बार-बार नहीं आते एशिया कप जैसे टूर्नामेंट में खेलने के। तो देखते हैं क्या होता है, long road ahead for us, लेकिन यहीं पर ही हमारी एज फुटबॉल फैन जिम्मेदारी बनती है कि हम जो है ऑब्जेक्टिव होकर अपनी टीम को बिल्कुल सपोर्ट करें। ऑब्जेक्टिव एज इन कि हमको जो गलतियां हैं उनको हमको बोलना है कि आपने गलत किया, इनको आप सुधार कीजिए, और जो आपने अच्छी चीजें करी हैं उनको हम अप्रिशिएट भी करेंगे। लेकिन यहाँ पर हमको सपोर्ट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है टीम को। और बहुत लोग चैट में लिख रहे थे वॉच अलॉन्ग के दौरान कि यार कैसे सपोर्ट करें और टीम कुछ कर नहीं रही। तो देखिए फैन वही होता है मेरे ख्याल से कि जो उस टीम को तब सपोर्ट करता है अपनी टीम को जब उनको सबसे ज्यादा जरूरत होती है, जब वो डाउन एंड आउट होते हैं। जीत में तो हर कोई सपोर्ट करता है। तो let's support indian football and let's hope कि यहाँ से जो टीम ने आज गलतियां की हैं उनसे सीख के अगले मैच में उनको दोहराए ना, और अच्छा हमको एक गेम देखने को मिले Qualifier में अफगानिस्तान के अगेंस्ट। उससे पहले एशिया कप भी है, तो ये सारे मैचेस हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपकी क्या राय है? Please do let me know in the comment section. Do you think Igor Stimac missed a trick when it came to team selection? क्या उनको जो चल रहा था अभी तक उसके साथ जाना चाहिए था, मनवीर को जो है खिलाना चाहिए था, या रोटेशन ज्यादा हो गई और बैकफायर कर गया गोलकीपर वाला जो डिसीजन था? तो इन सब के बारे में आपकी क्या राय है? Please do let me know in the comment section. मिलता हूं आपसे जल्दी, जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।